है गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। आ, आज से हम लोग बीएससी फर्स्ट ईयर बॉटनी का सेकंड पेपर शुरू कर रहे हैं बच्चों, आ, जिसका टाइटल है प्लांट इकोलॉजी एंड टैक्सोनॉमी। पहले हम टैक्सोनॉमी वाला पोर्शन पकड़ेंगे, है ना बच्चों। आ, जो आपका इंट्रोडक्शन के बाद जो सेकंड चैप्टर है आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन में जो पहला टॉपिक है जो आपके एग्जैक्ट सिलेबस के हिसाब से, herbarium, its functions and some important herbaria of world and India, ठीक है। तो हम शुरुआत सबसे पहले herbarium से करेंगे बच्चों, ठीक है, कि what is a herbarium. अक्सर क्या होता है बच्चों, हम लोग आप लोगों को कुछ काम देते हैं, ठीक है, कुछ काम देते हैं, ठीक है, उसके बाद हम आप लोगों को आपस में बात करते हुए सुनते हैं कि यार सर ने herbarium बनाने को दिया है, तुमने herbarium बनाया कि नहीं बनाया, है ना। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, असल में आ, उस समय में आप लोग herbarium नहीं बना रहे होते बच्चों, ठीक है, क्योंकि herbarium बनाना एक स्टूडेंट के बस की बात नहीं है, ठीक है। असल में आप लोग क्या बना रहे होते हो बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, herbarium शीट, ठीक है, और जिसको हम माउंट बोर्ड भी बोलते हैं। असल में आप mount B O A R D mount board बनाते हो, ठीक है, और यही काम जब आप लोग करते हो, इसका मतलब यह है कि आप लोग कुछ टेक्सोनॉमिस्ट हो, है ना, कुछ बिल्कुल यंग छोटे मोटे टेक्सोनॉमिस्ट हो, ठीक है। अब फिर आप बोलोगे सर हम छोटे मोटे टेक्सोनॉमिस्ट कैसे, है ना, क्योंकि यही काम बच्चों पूरे संसार भर के जो टेक्सोनॉमिस्ट्स हैं, ठीक है, प्लांट टेक्सोनॉमिस्ट्स की मैं फिलहाल बात कर रहा हूं, प्लांट टेक्सोनॉमिस्ट्स भी यही काम करते हैं, वो भी herbarium शीट बनाते हैं या माउंट बोर्ड बनाते हैं, ठीक है। <laughs> फिर अब आप लोग बोलोगे कि सर ये herbarium शीट या ये माउंट बोर्ड क्यों बनाते हैं, ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले एक दो टर्म्स पे हम लोगों को फोकस करना पड़ेगा, है ना। एक छोटा सा टॉपिक है बच्चों, ज्यादा लंबा नहीं है, तो हमें दो टर्म्स को समझना बहुत जरूरी है बच्चों, है ना। जब हमारा सिलेबस का, हमारे कोर्स का टाइटल ही टैक्सोनॉमी है, और इनफैक्ट ये टैक्सोनॉमी ऑफ एंजियोस्पर्म्स है बच्चों, ठीक है। टैक्सो टैक्सोनॉमी, हाँ, टैक्सोनॉमी T A X O N O M Y. एक तो हम इस शब्द को डिफाइन करेंगे, दूसरा टैक्सोनॉमी का मतलब कुछ पढ़ाई है बच्चों, ठीक है, कुछ studies. Taxonomy includes some sort of studies, some kind of studies, and the study performed by those are called taxonomists. Those people who perform uh, the taxonomical studies or who do the taxonomical studies are called taxonomists. ठीक है, टैक्सोनॉमी सबसे पहले हम इस बात को लेते हैं बच्चों, इस शब्द को लेते हैं। टैक्सोनॉमी का क्या मतलब है बच्चों, कि अब ध्यान से सुनना है बच्चों कि ये वो स्टडी है जिस स्टडी के मदद से हम कोई एक नया प्लांट इंट्रोड्यूस करते हैं मैनकाइंड के लिए। ठीक है, अक्सर आप लोग किताबों में पढ़ते हो, है ना, एग्जांपल्स हम कितना देते हैं, चाहे वो एल्गी का हो, फंजाई का हो, ब्रायोफाइट्स का हो, टेरिडोफाइट्स का हो, जिम्नोस्पर्म्स का हो, एंजियोस्पर्म्स का हो। ठीक है, कोई प्लांट का नाम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के अंडर बच्चों, ठीक है, प्लांट का नाम having one generic name and one specific name, जब किताबों के सामने आता है, आपकी किताबों में होता है, रिसर्च पेपर्स में होते हैं, कहीं मोनोग्राफ्स में होते हैं, कहीं फ्लोरा में दिखते हैं, ठीक है। तो असल बात क्या है, वो प्लांट तो एग्जिस्ट तो कर रहा है वैसे धरती के ऊपर, ठीक है, एग्जिस्ट तो करता है, लेकिन मैनकाइंड के सामने नहीं आया है। समझ में आ रहा बच्चों? अब ध्यान से सुनना है प्लीज मेरे प्यारे बच्चों। तो टैक्सोनॉमी में वो स्टडीज इंक्लूड होते हैं जिसकी मदद से हम एक पौधे को, एक प्लांट को जो अभी तक मैनकाइंड के सामने नहीं आया है, हालाँकि इस धरती के ऊपर वो एग्जिस्ट कर रहा है, हम उसको मैनकाइंड के सामने लाते हैं, ठीक है, ठीक है, और उसको पढ़ने के लिए हमको, उसको मैनकाइंड के सामने लाने के लिए हमको कुछ पढ़ाई करना पड़ता है बच्चों, ठीक है, कुछ एक लेबोरियस, एक टीडियस प्रोसेस के थ्रू जब हम गुजरते हैं तभी जाके वो पौधा लोगों के सामने आ पाता है, ठीक है। तो उस स्टडी को टैक्सोनॉमी बोलते हैं। अगर हम एक बुकिश इसका डेफिनेशन देखें तो हम बोलेंगे टैक्सोनॉमी या स्टडी that deals with, और taxonomy is a branch of botany that deals with the study related to identification, comma nomenclature and then classification of a plant. ठीक है बच्चों, तो हम कह सकते हैं कि जो आइडेंटिफिकेशन है, नोमेनक्लेचर है और जो क्लासिफिकेशन है वो टेक्सोनोमी का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है। By passing through these three different processes, a plant is introduced to mankind and the study is performed by some group of people who are experts, who are experts, experts in the sense that who have a very mm, keen interest in the field of uh, studying those uh, plants or which have knowledge about the parts of that plants, or those people who can describe that plant completely. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ये मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जो डिस्क्रिप्शन है वो भी एक टेक्सोनोमी का हिस्सा है। जब हम किसी पौधे को नया इंट्रोड्यूस करते हैं, संसार के सामने लाते हैं, तो हम एक तो हम लोग herbarium शीट बनाना पड़ता है बच्चों, ठीक है। जो पहला जो स्टेप है आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन के कुछ सब पार्ट्स है, उनमें एक प्लांट स्पेसिमन बनाना भी एक जरूरी हिस्सा रहता है बच्चों, ठीक है। और मैंने डिस्क्रिप्शन इसलिए बोला है कि वो लोग जो प्लांट को अच्छे से डिस्क्राइब कर सकते हैं वही टेक्सोनॉमिस्ट कहलाता है। हर आम आदमी नहीं कहला सकता है बच्चों, चाहे भले किसी में इंटरेस्ट हो। क्यों बच्चों? क्योंकि जब नया प्लांट संसार के सामने लाया जाता है, मैनकाइंड के सामने लाया जाता है, तो उसका बारे में जो जानकारी है उस पर्टिकुलर प्लांट के बारे में टोटल जानकारी बच्चों, यहां मैं फिलहाल मॉर्फोलॉजिकल जानकारी की बात कर रहा हूं, ठीक है। Right from root, stem, leaf, leaf different parts, flowers, flower different parts, then seeds, fruits etcetera. The man who can uh, describe those characters completely is said to be a taxonomist, and <coughs> his main job is to introduce a new plant to mankind. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो इसके लिए सबसे पहले हम herbarium शीट तैयार करते हैं। अब आप लोग बोलोगे गुरुजी herbarium शीट क्यों तैयार करते हैं, बस इस पर भी मैं एक दो मिनट देना चाहूंगा बच्चों, फिर आगे बढ़ेंगे हम। herbarium शीट, क्योंकि जो आप herbarium शीट बनाते हो जिसमें आप लोग क्या करते हो, एक पेपर लेते हो, एक थोड़ा सा सख्त जैसा पेपर, ठीक है, जिसका डायमेंशन रहता है साढ़े अट्ठाईस गुणा बयालीस सेंटीमीटर, 25.8 इंटू 42 सेंटीमीटर डायमेंशन का, ठीक है। फिर आप लोग क्या करते हो अध्यापक के कहे अनुसार, क्योंकि आप लोग भी टेक्सोनोमिस्ट रहते हो बच्चों, ठीक है, छोटा मोटा टेक्सोनोमिस्ट, आप प्लांट कलेक्ट करते हो, उसको ड्राई करते हो प्रॉपरली, और उस प्लांट को आप इस बोर्ड के ऊपर फिक्स करते हो। ये जो बोर्ड रहता है इसको माउंट बोर्ड बोलते हैं बच्चों, ठीक है, या इसको हम माउंट करते हैं इस प्लांट को, तो ये कहेगा, कहलाएगा हमारा जो ये कागज का टुकड़ा है साढ़े अट्ठाईस गुणा बयालीस सेंटीमीटर का, इसको हम बोलेंगे माउंट बोर्ड। और उसके अलावा आप लोग एक छोटा सा इधर एक राइट साइड पे बॉटम पे एक अलग से कागज चिपकाते हो जिसमें कुछ इंफॉर्मेशन रहते हैं बच्चों, like the name of collector, the area from where you have collected that specimen, this is also called a specimen now बच्चों, ठीक है, the scientific name of that particular species, the common name, ठीक है, the exact locality of that plant etcetera, ठीक है बच्चों। तो ऐसे इंफॉर्मेशन रहेंगे, तो इस शीट को हम बोलेंगे herbarium शीट, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। और ये क्या काम आता है बच्चों, इस शीट को आप मेंटेन करते हो, प्लांट कलेक्ट करते हो, उसके बाद ड्राई करते हो, फिर इसको फिक्स करते हो इसके ऊपर, कागज के ऊपर, ठीक है। फिर आप असल में क्या होता है, आप लोग कुछ नहीं करते हो, <laughs> आप लोग ले आते हो, थोड़े गालियां भी निकालते हो कि गुरुजी ने दुखी कर दिया है, है ना, herbarium बनाने को बोल दिया है। हम herbarium बनाने को कभी नहीं बोलते बच्चों, herbarium शीट बनाने को बोलते हैं। वो इसलिए कि ताकि आप उस एरिया के ज्योग्राफिकल रीजन, जिस रीजन से आप संबंधित हो, ठीक है, वहां के प्लांट्स के बारे में हल्का सा जानकारी हो जाए, ठीक है। कैसे? You can, you can after you prepare this mount board और herbarium sheet, you can study the characters of that plant, ठीक है। और यही काम जो है पूरे संसार के टेक्सोनोमिस्ट करते हैं बच्चों, ठीक है। और एक और बात होता है, आईसीएन कहलाता है कि अगर आप टेक्सोनोमिस्ट हैं, कोई नया प्लांट आप मैनकाइंड के सामने इंट्रोड्यूस कर रहे हो, उसको तब तक वैलिड नहीं माना जाता है, चाहे भले ही आपने उसके बारे में कई किताबें लिख दी हो, ठीक है, तब तक उस नए प्लांट को वैलिड नहीं माना जाएगा जब तक कि आप संसार भर के टेक्सोनोमिस्ट के सामने अपना plant specimen in the form of this herbarium sheet present नहीं करते हो कि कोई संसार का कोई टेक्सोनोमिस्ट किसी कोने का टेक्सोनोमिस्ट बोलता है कि okay the plant you have introduced to mankind, a new plant, I want to see that herbarium sheet. ठीक है, अब for that reason what happens बच्चों, और ये सिर्फ आज के टेक्सोनोमिस्ट नहीं करेंगे, ये हो सकता है सौ साल बाद का कोई टेक्सोनोमिस्ट भी देखना चाहे, कोई दो सौ साल बाद भी कोई टेक्सोनोमिस्ट देखना चाहे इसको, ठीक है। तो उसके लिए क्या होता है बच्चों, हम इन स्पेसिमेन्स को कहीं सुरक्षित रखना पड़ता है, इन प्लांट स्पेसिमेन्स को, the plant specimens in the form of herbarium sheet. हालाँकि स्पेसिमेन्स कुछ और तरह का भी होते हैं, ये मैं बाद में बताऊँगा आप लोगों को मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो अब मैं अपनी वाणी को समाप्त करता हूँ बच्चों, फिलहाल इस बार इस पॉइंट को, ठीक है। तो <clears throat> herbarium शीट को एक दिन, दो दिन, एक साल, पाँच, दस साल तक सुरक्षित रखना वो एक इंडिविजुअल कर सकता है, लेकिन जब एक प्लांट स्पेसिमन को सेंचुरीज तक सुरक्षित रखने की बात आती है तो वो एक इंडिविजुअल के बस की बात नहीं रहती है, ठीक है। उस सूरत में हम क्या करते हैं कि उस प्लांट स्पेसिमन को हम किसी सुरक्षित जगह पे रखते हैं, और जिस सुरक्षित जगह पे रखते हैं मेरे प्यारे बच्चों, वही एक herbarium कहलाता है। Herbarium और कुछ नहीं होता है, एक कमरा होता है बच्चों, किसी बिल्डिंग का जो किसी खास पर्पस के लिए बनाया जाता है, उस बिल्डिंग का एक कमरा या एक से अधिक कमरे जिसके अंदर एक कुछ एक अलग सा एक इंटरनल एनवायरनमेंट एस्टेब्लिश किया जाता है। वो किस लिए मैं आप थोड़ी देर बाद बताऊँगा बच्चों, ठीक है। तो वो रहता है herbarium. अब आगे बढ़ते हैं, अब इस पे ज्यादा नहीं जाएँगे। What is herbarium? So we can define it as a store house for plant specimens. Store house means a place where we can place or store or maintain the herbarium sheets very safely for centuries to come, so that for the centuries to come the taxonomists can study it. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। सो इन प्लांट स्पेसिमेन्स को असल में हम बच्चों रेफरेंस स्पेसिमेन्स भी बोलते हैं, क्योंकि कभी भी कोई भी टेक्सोनोमिस्ट इसको एज रेफरेंस के रूप में यूज कर सकता है। इसको नोमेनक्लेचरल टाइप बोल सकते हैं, क्योंकि इसी स्पेसिमेन के मदद से आप किसी प्लांट का नाम देते हो, जो टेक्सोनॉमी का सेकंड इंपॉर्टेंट स्टेप है। First was identification, second is nomenclature, ठीक है। इसीलिए इसको नोमेनक्लेचरल टाइप भी बोल सकते हो, या फिर टाइप स्पेसिमेन भी बोल सकते हैं, या फिर सिंपली टाइप भी बोल सकते हैं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो हम herbarium को किसी और तरह से भी आ, डिफाइन कर सकते हैं? A place, a place, a place can be in the form of a room और hall of varying sizes. The size of that room और hall is not fixed बच्चों, ठीक है, ये याद रखना है। A place where we can place और स्टोर और maintain the plant specimens safely for centuries to come, ठीक है, which otherwise is almost impossible task for a single or individual taxonomist from all around the world. That is why the taxonomists from all around the world, they prefer or they do, they place, they transfer their plant specimens to herbarium. अब मुझे लगता है बच्चों काफी क्लियर हो चुका है। अब मैं आगे एक एक स्लाइड में रीड करता जाऊंगा बच्चों, जहां जहां मुझे समझाना है वो मैं आपको समझाता रहूंगा। That herbarium is a depository और रिपोजिटरी और अ स्टोर हाउस। इन तीन शब्दों में आप कोई सा भी एक शब्द यूज कर सकते हो क्योंकि ये तीनों सिनोनिमस हैं। इनका मतलब यही है कि this is, these are store houses of plant specimens collected by experts, generally by experts. And who are experts? The taxonomists are experts. Who are taxonomists? Taxonomists are those people which have a big knowledge of uh, the plant world, who can describe the plants <coughs> deeply. ठीक है, from different areas for taxonomical purposes. And what is that single taxonomical purpose? To bring a new plant to the world or to introduce a new a plant to the mankind, a new plant to mankind. So this is it, my dear students. These herbaria are generally associated with educational institutions, for example, some universities or even some colleges may maintain a herbarium. ठीक है, दूसरा आता है जनरली रिसर्च इंस्टीट्यूट्स या कोई म्यूजियम्स। ठीक है, मैंने आप लोगों को बता दिया कि why herbaria are generally associated with these large establishments, because to establish and to maintain a herbarium is a big task. It cannot be performed by a single individual. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, फिर आप लोग बोलोगे गुरुजी ये बोटेनिकल गार्डन क्या है? बोटेनिकल गार्डन भी herbarium का ही एक भाई है बच्चों। Herbarium में हम क्या करते हैं?
प्लांट्स को मेंटेन करते हैं सेंचुरीज के लिए, लेकिन किस रूप में? मृत प्लांट्स, प्लांट्स को मार देते हैं, ठीक है, डेड प्लांट्स, ठीक है। और दूसरी तरफ से जो बोटेनिकल गार्डन है बच्चों, ये भी एक रिपोजिटरी या डिपोजिटरी या स्टोर हाउस है of plants, but what kind of plants? Live plants, ठीक है। ये बोटेनिकल गार्डन्स पे एक अलग टॉपिक है, डिटेल में तब कराऊँगा, ठीक है। बोटेनिकल गार्डन्स यहां पर इसका देने का ये मतलब है, जनरली जो ये हर्बेरिया है बच्चों, ठीक है, ये हर्बेरिया बोटेनिकल गार्डन्स के अंदर रन करता है, क्योंकि जो बोटेनिकल गार्डन्स है they acquire, कई बारी कोई 10, 15, 20, 25, 30 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया में ये बोटेनिकल गार्डन्स बनते हैं, जबकि जो herbarium होगा वो एक छोटा सा हिस्सा रहता है कोई एक बिल्डिंग के रूप में। तो generally the herbaria are associated with botanical gardens, और ये बोटेनिकल गार्डन भी हर कोई नहीं बना सकता है, इसके लिए भी एक्सपर्ट्स चाहिए, और एक्सपर्ट्स हमको कहां मिलेंगे? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में या रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में। Now what is the main purpose to show this slide, ताकि आपको ये इंफॉर्मेशन हो जाए कि हर्बेरिया जो है are largely generally associated with some establishments, and generally what happens, herbaria are associated with botanical gardens, and those botanical gardens are in turn run by some educational institutions or research institutes. ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब तीसरा एक और आता है this museum. Museum क्या होता है? वो जगह जहां हम बोलते हैं कि एंटीक पीसेस रखते हैं, पुराने पुराने सामान रखते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ म्यूजियम्स ऐसे भी होते हैं जहां पर हम लोग प्लांट स्पेसिमेंस या एनिमल स्पेसिमेंस भी रखते हैं। तो ऐसे म्यूजियम को हम बोलते हैं बच्चों नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम। याद रखना है बच्चों, history is of two kind, one is man made, second one is not made by man, ठीक है। The plants and animals are not made by made by man, and thus a place where you can store, maintain and exhibit the plant specimens and animal specimens are called natural history museums. There are many natural history museums globally. वो मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को अगले लेक्चर में बच्चों, ठीक है। इसीलिए जो ये हर्बेरिया है आपका एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स के अलावा म्यूजियम के साथ भी एसोसिएटेड रहता है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं। और herbarium असल में होता क्या है? The herbarium in fact is a low roofed room और hall equipped with some machines that maintain a typical internal environment. For example, temperature and moisture conditions are maintained in such a way that the specimens are stored safely and they do not deteriorate for centuries. And how the specimens deteriorate? When it is acted upon by some microorganisms, or fungi or bacteria, or it is infested by some insects, or it is attacked by some insects like silverfish. आप herbarium कहीं पूछना है बच्चों, सभी बोलेंगे जो लार्ज ऑर्गेनिजम्स में सिल्वर फिश को सबसे बड़ा कल्प्रिट मानते हैं, ठीक है। आ, और मैंने बोला था प्लांट स्पेसिमेंस को सेंचुरीज तक मेंटेन करना पड़ता है बच्चों। उसके लिए एक herbarium के अंदर, उस हाल के अंदर एक टिपिकल इंटरनल एनवायरनमेंट एस्टेब्लिश करना है। इसका क्या मतलब है कि एक ऐसा एनवायरनमेंट एस्टेब्लिश करना है जिसकी वजह से कोई बैक्टीरिया या फंगस का इंफेक्शन ना हो पाए, ठीक है। और वो तभी हो सकता है, एक सबसे बड़ा कंडीशन इसमें यह रहेगा कि मॉइस्चर शुड बी जीरो, ठीक है बच्चों। तो इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। कुछ ऐसे मशीन्स के साथ इक्विप्ड रहता है ये हाल, जिसकी मदद से आपके प्लांट स्पेसिमेंट्स के ऊपर इंसेक्ट्स या इंसेक्ट्स नहीं बच्चों, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का आ, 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 अटैक नहीं हो पाता है। अब मैं सिंपल शब्दों में बताता हूं, अटैक नहीं हो पाता है, ठीक है। दूसरा, कोई इंसेक्ट्स पेस्ट्स के अटैक से बचाने के लिए कुछ केमिकल्स के साथ ट्रीट करते हैं बच्चों प्लांट स्पेसिमेंट्स को, ठीक है। मर्क्यूरिक क्लोराइड के साथ ट्रीट करते हैं, या, या फिर प्लांट स्पेसिमेंट्स के साथ कुछ छोटे-छोटे थैलियों के अंदर नेफ्थलीन बॉल्स रख देते हैं, उसकी वजह से भी ये, आ, इंसेक्ट से सुरक्षित रहता है, ठीक है। हम टेम्परेचर और मॉइस्चर कंडीशन परफेक्टली मेंटेन करेंगे। Moisture condition means zero moisture, तो ये बैक्टीरिया और वायरस से बचे रहेंगे फॉर सेंचुरीज। तो this is it. Inside a herbarium, these plant specimens are kept in wooden or steel almirahs or cabinets. अब आप बोलोगे रखते कैसे हैं बच्चों, ये उसके स्टोरेज से संबंधित है, ऐसे कहीं फेंक के नहीं रखते हैं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। And these are kept either in wooden or steel cabinets or almirahs. And what are cabinets, what are almirahs, मुझे बताने का जरूरत ज्यादा नहीं है। And what is the important point here? And are arranged according to some known system of classification. किस लिए मेरे प्यारे बच्चों? इसके लिए एक और बात बताता हूं, जो संसार का सबसे बड़ा herbarium है बच्चों, वो एक फ्रांस में स्थित है, पेरिस इन फ्रांस, ठीक है। और this is associated with the Natural History Museum, Herbarium of Natural History Museum, which is the largest herbarium of world, which stores approximately 95 lakh specimens.
ठीक है बच्चों, 9.5 मिलियन स्पेसिमेंस, ठीक है। फिर उसमें से कोई एक पर्टिकुलर स्पेसिमेन किसी टेक्सोनोमिस्ट ने रेफरेंस के रूप में यूज करना हो तो कैसे ढूंढेगा? वो बिल्कुल आसान से ढूंढ सकता है बच्चों। वो किस लिए? क्योंकि जो ये प्लांट स्पेसिमेंस हैं, these are kept according to some known system of classifications. ठीक है, क्लास के हिसाब से, क्लास तो चलो हो गया एंजियोस्पर्म में, फैमिलीज के हिसाब से इसको अरेंज किया जा सकता है। Moreover catalogues are available there. आप बोलोगे कि मुझे उस फैमिली का एक पर्टिकुलर प्लांट देखना है, तो आप फटाफट से कैटलॉग को देखते हुए, जो कि किसी पर्टिकुलर उस कैटलॉग में भी किसी particular system of classification follow किया होता बच्चों, और उसकी मदद से आप चंद मिनटों में या चंद सेकंड्स में अपने उस रेफरेंस मटेरियल के पास पहुँच जाते हो। What is that reference material? In the form of the plant specimen. एक एग्जांपल बताता हूँ बच्चों, जो हमारा herbarium है, जो बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का जो नॉर्दर्न सर्कल है बच्चों, जो देहरादून उत्तराखंड में स्थित है, यहाँ पर जो प्लांट्स हैं, प्लांट स्पेसिमेंट्स हैं, these are arranged according to Bentham and Hooker's natural system of classification. और ये Bentham and Hooker's natural system of classification भी मैं आप लोगों को अगले आने वाले, आ, टॉपिक्स में करवाऊँगा बच्चों। ठीक है, जनरली संसार के बहुत सारे हर्बेरिया में, सिर्फ बीएसआई नहीं, बहुत सारे हर्बेरिया में Bentham and Hooker's natural system of classification को फॉलो करते हैं बच्चों। For what purpose? For arranging the specimens which are there million in numbers. ठीक है, and why they are arranged according to some known system of classification? For easy access, ताकि कोई टेक्सोनॉमिस्ट बिना किसी टाइम वेस्ट किए एकदम से उस प्लांट स्पेसिमेन को एक्सेस कर पाए। अब कुछ स्लाइड्स बचते हैं बच्चों, अब मैं सीधे रीड करता रहूँगा, है ना। The plant specimens kept, stored और maintained in a herbarium are also known as type specimens, ये मैंने पहले बता दिया है। Reference specimens, why these are called reference specimens बच्चों? Because these serve as a purpose for reference. कई टेक्सोनॉमिस्ट इसको रेफरेंस के रूप में यूज करते हैं। ठीक है, अभी मैं ज्यादा ज्यादा आगे नहीं जाऊँगा बच्चों, ठीक है, क्योंकि शायद टाइम हो जाएगा, नहीं तो छोटा सा टॉपिक है, फिर आप बोर भी हो जाओगे। नोमेनक्लेचरल टाइप भी बोल सकते हैं इसको, क्यों? क्योंकि बच्चों जो टेक्सोनॉमी का सेकंड बेसिक स्टेप है, first is identification, second is nomenclature. तो प्लांट को नोमेनक्लेचर के लिए क्या है बच्चों, नाम देने के लिए हमको कैरेक्टर चाहिए, और कैरेक्टर कहाँ से आएगा? कैरेक्टर के लिए आप, <laughs> आप बोलोगे सर मैंने यहाँ से प्लांट कलेक्ट किया है, तो मैं फिर वहाँ जाकर फील्ड में जाके मैं सेलेक्ट कैरेक्टर्स को मैं स्टडी करूँगा। आप कर सकते हो, लेकिन कोई अमेरिका का टेक्सोनॉमिस्ट होगा तो वो कैसे करेगा, या कोई दिल्ली का टेक्सोनॉमिस्ट हो तो वो कैसे करेगा? उसके लिए वो क्या करता है बच्चों, हर्बेरिया में जाता है, herbarium में जाता है, वहाँ से उस पर्टिकुलर प्लांट स्पेसिमेन उठाता है, ठीक है, फिर आप लोग बोलोगे गुरुजी ये तो आप बेवकूफ बना रहे हो, अमेरिका का साइंटिस्ट कैसे टेक्सोनोमिस्ट कैसे उठाएगा एकदम से। इसके लिए वर्चुअल हर्बेरिया बने हुए बच्चों, आजकल के जो हर्बेरिया है उन्होंने वेबसाइट्स मेंटेन करके रखा हुआ, वेबसाइट्स बना के रखा है। कोई टेक्सोनोमिस्ट का रिक्वेस्ट आता है, चाहे वो रिक्वेस्ट हो चाहे वो पेमेंट बेस पर हो बच्चों, ये डिपेंड करता है। तो कुछ ही सेकंड के अंदर वो हर्बेरिया आपको प्लांट स्पेसिमन दिखा देते हैं। ठीक है, तो वर्चुअली भी आप देख सकते हो, आजकल ये फैसिलिटी भी अवेलेबल है। ठीक है, और herbarium शीट को, उस प्लांट स्पेसिमन को हम सिंपली टाइप भी बोल सकते हैं बच्चों। So this is it. These plant specimens are in the form of a perfectly dried and preserved plant and plant parts, either full plant if the plant is small in size or plant parts if the plant is large in size. And these are fixed on a herbarium sheet which is also called mount board, and it has a size of साढ़े अट्ठाईस गुणा बयालीस सेंटीमीटर। ठीक है, इसको परफेक्टली ड्राई क्यों करते हैं ये मैंने वजह आपको बता दिया है बच्चों। ठीक है, सो this is it बच्चों। इसके साथ ही हमारा पहला टॉपिक खत्म होता है। असल में ये सब टॉपिक है बच्चों, ठीक है, जो आप लोगों के लिए टॉपिक रहेगा उसको मैंने आपको कहा था कि असाइनमेंट बनाना है। तो इसमें एक तो ये इंट्रोडक्शन हो गया herbarium का, इसके बाद मैं अगला लेक्चर दूँगा बच्चों the function और पर्पस ऑफ herbarium, और तीसरा लेक्चर होगा important some important herbaria of world and India. इन तीनों को एक साथ ही करना है, इसका एक ही असाइनमेंट रहेगा। अच्छा मेरे प्यारे बच्चों, तो कुछ समय पश्चात मैं अगला लेक्चर आप लोगों को दूँगा। Thank you very much बच्चों।